नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के Latest Notification के बारे में जानेंगे। और ये जो भर्ती का Latest Notification है ये कैंटोनमेंट बोर्ड Pachmarhi के द्वारा जारी गया, किया गया है। और कैंटोनमेंट Pachmarhi के द्वारा जो ये वैकेंसीज़ का नोटिफिकेशन आप अपनी वीडियो स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसके तहत जितनी भी वैकेंसीज़ के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है सभी के लिए आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन ही सबमिट करनी होगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए एक पोर्टल बताया गया है, इस पोर्टल को आप एक बार नोट कर लें, I form dot M P online dot G O V dot I N. इस वेबसाइट के ऊपर जाकर आपने जो है अप्लाई करना है। 27 जनवरी को ये इस भर्ती का लिंक शुरू होगा और 25 फरवरी 2023 तक आप अप्लाई कर पाएंगे इस वेब पोर्टल के ऊपर जाकर। आगे की वीडियो में आप देखेंगे कि कौन-कौन सी वैकेंसी हैं और किस प्रकार से आप अप-, अपना आवेदन अप्लाई कर पाएंगे और क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें। यहाँ एक हिदायत दी गई है कि कोई भी ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, केवल और केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही आपकी एक्सेप्ट की जाएगी। अब पोस्टों की डिटेल आपको टेबलेटर फॉर्म में आपको दिखाई पड़ रही होगी। सबसे पहली जो पोस्ट है वो है जेई की, सब इंजीनियर की, एक ही पोस्ट है यहाँ। जूनियर क्लर्क में यहाँ एक पोस्ट है। असिस्टेंट टीचर में यहाँ दो पोस्ट हैं, जिसमें एसटी की एक है और अनरिजर्व में यहाँ एक वैकेंसी है। पंप अटेंडेंट में एक वैकेंसी है। इलेक्ट्रीशियन की बात करें एक वैकेंसी है। प्लम्बर में यहाँ एक वैकेंसी है। सबसे जो अत्यधिक वैकेंसी है वो है सफाई वाला ट्रेड में, जिसमें ई डब्ल्यू एस में एक वैकेंसी, ओ बी सी में दो वैकेंसी हैं, एस टी में यहाँ तीन वैकेंसी हैं और अनरिजर्व में यहाँ चार वैकेंसी रहेंगी। पी एन की बात करें तो दो वैकेंसी हैं, जिसमें ओ बी सी की एक वैकेंसी है और एस सी में यहाँ एक ही वैकेंसी है। इसके बाद बात करते हैं चौकीदार की। चौकीदार की पोस्ट के लिए जो वैकेंसी है एक है, माली में एक पोस्ट है। आया की जो वैकेंसी है वो एक वैकेंसी है और आया के लिए केवल और केवल फीमेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे। आगे देखते हैं इन पदों के लिए क्वालिफिकेशन किस प्रकार से रहेगी। सब इंजीनियर यानी कि जेई के लिए ये पोस्ट है, 3 वर्ष का डिप्लोमा आपका सिविल इंजीनियरिंग में होना चाहिए। और जूनियर क्लर्क की बात करें तो हायर सेकेंडरी यानी कि 10+2 के साथ आपके पास इंग्लिश टाइपिंग के हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में आपको टाइपिंग आनी चाहिए। और टाइपिंग स्पीड की बात करें तो आपको 35 शब्द प्रति मिनट आपकी इंग्लिश में टाइपिंग होनी चाहिए और हिंदी में 30 शब्द प्रति मिनट कम से कम आपकी टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए। इसके अलावा कंप्यूटर डिप्लोमा किसी भी यूनिवर्सिटी से, अ, जो यूजीसी से, अ, रिकॉग्नाइज हो, वहाँ से आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा हो तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट टीचर की बात करें, सबसे पहले जो क्वालिफिकेशन है वो आपने टीईटी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट या सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जो लेवल 1 का है वो पास कर रखा होना चाहिए। और इसके अलावा 10+2 के साथ आपके 50% अंक होने चाहिए और ग्रेजुएशन में आपके पास 50 प्रतिशत अंक हो, प्लस बीएड हो या प्लस टू के साथ आपके पास दो वर्ष का डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन का हो, तभी आप असिस्टेंट टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पंप अटेंडेंट के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो ट्रेड का सर्टिफिकेट इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक में किसी भी आईटीआई से आपने पास कर रखा होना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन के लिए भी दसवीं कक्षा के साथ आपको या तो इलेक्ट्रीशियन का या वायरमैन ट्रेड में आपने आईटीआई से डिप्लोमा आपका होना चाहिए। प्लम्बर में भी ऐसे ही है, टेन प्लस टू के साथ आपका प्लम्बर ट्रेड का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। अब बात करते हैं सफाई वाला के लिए पाँचवीं कक्षा उत्तीर्ण कर रखी होनी चाहिए। पियोन में बात करें तो आठवीं कक्षा, चौकीदार के लिए भी आठवीं कक्षा और माली और आया के लिए बात करते हैं तो पाँचवीं कक्षा आपने उत्तीर्ण कर रखी होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें, इस भर्ती की जो एज की गणना है वो 25 फरवरी 2023 को काउंट की जाएगी। 25 फरवरी 2023 को आप 21 से 30 वर्ष के बीच के कैंडिडेट होने चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। ऊपरी आयु सीमा की बात करते हैं, किसको कितनी कितनी छूट प्रदान की जाएगी। जनरल और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट जो हैं 21 से 30 वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। ओबीसी जो रिजर्व पोस्टों के लिए अप्लाई करेंगे उनको 21 से 33 वर्ष के बीच के होने चाहिए। एससी एसटी रिजर्व पोस्टों के लिए जो क्वालिफिकेशन रहेगी 21 से 35 वर्ष के बीच के कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे। इस प्रकार आप इन सभी पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई करने के लिए सभी के लिए जो रिटर्न एग्जामिनेशन है, सभी के लिए रिटर्न एग्जामिनेशन और स्किल टेस्ट आपका कंडक्ट कराया जाएगा। केवल जेई के लिए आपका रिटर्न टेस्ट होगा, असिस्टेंट टीचर के लिए रिटर्न टेस्ट होगा और बाकी अन्य सभी पद जैसे junior clerk, pump attendant, electrician, plumber, सफाई वाला के लिए रिटर्न टेस्ट के साथ साथ आपका स्किल टेस्ट भी आपका कंडक्ट होगा, तभी आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। अप्लाई करने के लिए एक वेबसाइट बताई गई है, उस वेबसाइट के ऊपर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करने के लिए आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी आपको पे करनी पड़ेगी। एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में आपको नौ सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। नौ सौ रुपये प्लस एक सौ रुपये, कुल मिलाकर यहाँ एक हज़ार रुपये आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। एक हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी और जो आपको सौ रुपये एक्स्ट्रा जनरल कैटेगरी वालों को पे करने पड़ेंगे और बाकी जो अन्य कैंडिडेट होंगे उनको नौ सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में पे करना पड़ेगा। फ़ीस आपको ऑनलाइन ही आप पे कर पाएंगे, ऑनलाइन ही आपको वेब पोर्टल के माध्यम से पे करनी होगी। अप्लाई करने के लिए आपको जो लिंक है वो 27 जनवरी से शुरू होगा और 25 फरवरी 2023 तक आप अपना आवेदन जो है आप M P do M P online dot G O V dot I N की वेबसाइट जो आपको ये लिंक बताया गया है, इस लिंक के ऊपर जाकर आप अपना एप्लीकेशन फार्म भर सकते हैं इन सभी पदों के लिए, कैंटोनमेंट बोर्ड Pachmarhi के लिए। इस प्रकार के भर्तियों के Latest Notification जानने के लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें ताकि आपको इस प्रकार के भर्तियों के Latest Notification जो है वो सबसे पहले आपको मिलते रहें। धन्यवाद।